आउटफिट एक्स एक प्राइवेट टेरर ग्रुप जो किसी मकसद के लिए नहीं, बस कॉन्ट्रैक्ट पर काम करते हैं।
जब तक तुम मेरे साथ हो मुझे मारने वाला पैदा नहीं हुआ मामा।
दोस्तों, एक फिल्म को बनाने में साम दाम दंड भेद की जरूरत पड़ती है। कोई भी डायरेक्टर और प्रोड्यूसर यही चाहेगा कि उनकी फिल्म ऑडियंस को अच्छी लगे और दोस्तों उनकी फिल्म करोड़ों रुपए कमाए। उन करोड़ों रुपए के कमाने के चक्कर में वो एक ऐसी फिल्म बनाना चाहते हैं जिसके अंदर काफ़ी सारा पैसा, काफ़ी सारा समय और दोस्तों काफ़ी सारा वक्त लगता है। इन्हीं सब बातों को ध्यान में रखते हुए मेरे दिमाग में एक आइडिया आया कि क्यों ना आज पठान मूवी का जो कंपैरिजन है तीन बड़ी फिल्मों से करवाया जाए, जिसमें से कुछ फिल्मों का बजट कम भी है और दोस्तों किसी मूवी का बजट तो पठान मूवी के बजट से भी ज़्यादा है। तो चलिए दोस्तों हम बढ़ते हैं हमारी अपडेट की तरफ। अगर आप भी जानना चाहते हैं हॉलीवुड, टॉलीवुड, बॉलीवुड की बेहतरीन और दमदार अपडेट, तो आपके और हमारी फैमिली को सब्सक्राइब करके फटाफट बड़ी कर दीजिए और दोस्तों बना दीजिए दो लाख की फैमिली। तो चलिए दोस्तों हम बढ़ते हैं हमारी अपडेट की तरफ। वेल फ्रेंड, सबसे पहले आपको इन मूवीज का इंट्रोडक्शन दे देते हैं। दोस्तों फिल्म बाहुबली 2, जिसका बजट था 250 करोड़ रुपए और मूवी ने पूरी दुनिया भर से 1810 करोड़ रुपए कमाए थे। फिल्म के मेगा डायरेक्टर थे एस एस राजामौली, जिनकी दोस्तों तारीफ करते हुए साउथ के और दोस्तों हर एक फिल्म इंडस्ट्री के फैंस नहीं थकते, इनके नाम से ही फिल्में बिक जाती हैं। उसके बाद में दोस्तों आती है हमारी फिल्म KGF चैप्टर 2, जिसको डायरेक्ट करा है प्रशांत नील सर ने। और दोस्तों सबसे बड़ी बात यह है कि यह फिल्म एक ऐसी फिल्म बन चुकी है जिसका बजट केवल 100 करोड़ रुपए और दोस्तों मूवी ने पूरी दुनिया भर से 1250 करोड़ रुपए कमाए थे। तो दोस्तों इससे बड़ा टैलेंट और क्या होगा। ऐसे में दोस्तों अगर हम बात करें फिल्म ट्रिपल आर की, तो दोस्तों इसको भी डायरेक्ट करा है एस एस राजामौली ने और मूवी का बजट 550 करोड़ रुपए है। वहीं पे दोस्तों फिल्म ने दुनिया भर से बारह करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर दिया था। अब अगर हम बढ़े हमारी फिल्म पठान की तरफ, तो दोस्तों पठान को डायरेक्ट करा है सिद्धार्थ आनंद ने। दोस्तों यह मूवी वाई आर एफ के यूनिवर्स का एक काफी बड़ा हिस्सा है, जिसके चलते फिल्म पठान के अंदर आपको Shahrukh Khan, जॉन अब्राहम और दीपिका पादुकोण काम करते हुए नजर आते हैं। दोस्तों फिल्म पठान जिसका बजट है 250 करोड़ रुपए, आखिरकार हमारे सिनेमाघरों में रिलीज हो चुकी है। तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं फिल्म के कलेक्शन की तरफ। दोस्तों फिल्म बाहुबली 2 ने अपने पहले दिन इंडिया नेट कलेक्शन करा था 121 करोड़ रुपए का, जो कि दोस्तों अपने आप में काबिल तारीफ है। और दोस्तों इस मूवी ने अपने पांचवें ही दिन अपना कलेक्शन बताए हैं उनसाठ करोड़ रुपए। वहीं पे दोस्तों फिल्म ने अपने सातवें दिन यानी अपने पहले हफ्ते में सातवें दिन में 44 करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर दिया था, जिसके चलते दोस्तों फिल्म ने अपने पहले हफ्ते में इंडिया नेट कलेक्शन में पाँच सौ उनचालीस करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर दिया। अब दोस्तों सोच लीजिए मूवी का बजट है 250 करोड़ रुपए और मूवी ने पाँच सौ उनचालीस करोड़ रुपए का आंकड़ा केवल अपने सात दिनों में पार कर दिया था। तो जाहिर सी बात है कि फिल्म को इतना बड़ा कलेक्शन तो करना ही था। और दोस्तों यहाँ पर फिल्म बाहुबली 2 हो चुकी थी ऑल टाइम मेगा ब्लॉकबस्टर। इसी के साथ दोस्तों अगर हम बात करें कि सभी के दिलों की धड़कन और दोस्तों सभी को पसंद आने वाली फिल्म KGF चैप्टर 2, दोस्तों आपको बता दें कि सभी ऑडियंस का कहना था कि KGF chapter 1 KGF chapter 2 से कहीं ज़्यादा अच्छा देखने के लिए मिला। दोस्तों इस फिल्म को डायरेक्ट करा है प्रशांत नील ने और दोस्तों मुझको सबसे बड़ी खुशी ये है कि इतनी अच्छी फिल्म केवल 100 करोड़ रुपए में भी बन सकती है, मुझे सोचा नहीं था। ऐसे में दोस्तों फिल्म को हम सभी के बीच में अपने पहले दिन की दमदार ओपनिंग देखने के लिए मिली 116 करोड़ रुपए की। जी हाँ, ये इस फिल्म का इंडियन नेट कलेक्शन है पहले दिन का। फिल्म ने अपने पांचवें दिन कमाए उन पचास करोड़ रुपए। फिल्म का दोस्तों जो सातवें दिन का कलेक्शन है वो हमको देखने के लिए मिला तीस करोड़ रुपए का। और दोस्तों फिल्म ने अपने सात दिनों का इंडियन नेट कलेक्शन चार सौ सत्तानवे करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर दिया था। दोस्तों मूवी का बजट था 100 करोड़ रुपए और फिल्म ने अपने पहले हफ्ते में लगभग 500 करोड़ रुपए के बजट को छू लिया था, जिससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि यहाँ पर प्रशांत नील की फिल्म का जो बज़ था, जो क्रेज था, जो ऑक्यूपेंसी थी, वो कितनी ज़्यादा भयंकर थी और दोस्तों सभी का दिल जीत चुकी थी। यही कारण है कि जो दिखेगा वही दोस्तों बिकेगा। अब दोस्तों अगर हम बात करें कि एस एस राजामौली के खजाने में से निकलने वाली एक और फिल्म ट्रिपल आर, जिसका बजट था 550 करोड़ रुपए, मूवी ने दुनिया भर से बारह सौ पिचासी करोड़ रुपए कमा लिए थे। दोस्तों आपको जानकारी के लिए बता दें कि फिल्म ट्रिपल आर ने KGF chapter 2, Bahubali 2 से कहीं ज्यादा अच्छी ओपनिंग ली और दोस्तों अपने पहले ही दिन 133 करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर दिया था। पर दोस्तों ये फिल्म पांचवें दिन में मार खा गई और दोस्तों KGF चैप्टर 2 और बाहुबली 2 ने दोनों ने ही इस फिल्म को पछाड़ दिया और दोस्तों यहाँ पर ट्रिपल आर ने अपने पांचवें दिन लगभग 40 करोड़ रुपए का आंकड़ा पार करा है। वहीं पर दोस्तों यह फिल्म अपने सातवें दिन एक बार फिर से कम कलेक्शन करते हुए 29 करोड़ रुपए का कलेक्शन करते हुए नजर आई, जिसके चलते दोस्तों फिल्म ट्रिपल आर ने हम सभी के बीच में अपने पहले हफ्ते में ही चार सौ सतहत्तर करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर दिया। दोस्तों मूवी का बजट था 550 करोड़ रुपए और मूवी ने अपने पहले हफ्ते में इंडियन नेट कलेक्शन करा था चार सौ सतहत्तर करोड़ रुपए का। दोस्तों यानी कि यह फिल्म हम सभी के बीच में उतनी बड़ी हिट भी नहीं हो पाई और दोस्तों अपना बजट भी रिकवर नहीं कर पाई है। पर दोस्तों जाहिर सी बात है कि फिल्म ने वर्ल्ड वाइड मार्केट में बारह सौ पिचासी करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर लिया है। अब दोस्तों अगर हम बात करें सभी के दिलों की धड़कन फिल्म पठान मूवी के बारे में, तो दोस्तों वाई आर एफ का स्पाई यूनिवर्स जिसमें पठान की एंट्री हो चुकी है। दोस्तों आपको जानकारी के लिए बता दें कि आखिरकार इस फिल्म का जो विदेशी कलेक्शन है वो वाकई में काबिल तारीफ है और दोस्तों पठान मूवी को ऑडियंस की तरफ से और दोस्तों विदेशों से काफ़ी अच्छा प्यार देखने के लिए मिला। यही कारण है कि फिल्म पठान ने अपने पहले दिन सत्तावन करोड़ रुपए का आंकड़ा पार करा। फिल्म ने अपने पांचवें दिन इकसठ करोड़ सत्तानवे लाख रुपए का आंकड़ा पार करा और दोस्तों यह फिल्म अपने सातवें दिन का प्रेडिक्शन बता रही है लगभग 25 करोड़ रुपए, जिसका दोस्तों सात दिनों का इंडियन नेट कलेक्शन तीन करोड़ रुपए हो चुका है। दोस्तों अगर इस फिल्म को इंदौर के अंदर अपने पहले दिन प्रोटेक्ट यानी कि बजरंग दल वाले बंद नहीं करते तो शायद से मुझको लगता है कि पठान मूवी का जो पहले दिन का कलेक्शन है वो कुछ और ही देखने के लिए मिलता। पर दोस्तों वो जाहिर सी बात है कि जो दिखेगा वही बिकेगा और यहाँ पर पठान मूवी अब बिक चुकी है और दोस्तों हो चुकी है काफी बड़ी ब्लॉकबस्टर। वैसे दोस्तों आपको इन चारों में से कौन सी फिल्म पसंद आई और दोस्तों कौन से एक्टर की एक्टिंग सबसे ज्यादा पसंद आई है, बाहुबली 2, KGF चैप्टर 2 या फिर दोस्तों ट्रिपल आर। वैसे आपको एक अपडेट और देना चाहूंगा कि ट्रिपल आर की स्टोरी आगे भी कंटिन्यू हो सकती है, तो आप दिल थाम के बैठिएगा क्योंकि आपके लिए ऐसी ही बेहतरीन अपडेट लेके आएंगे। वैसे दोस्तों आपके ओपिनियन क्या है कमेंट करके जरूर बताइएगा और आपके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम। बॉलीवुड की आन बान शान Shahrukh Khan, जिनकी फिल्म पठान ने अब हम सभी के बीच में रच दिया है बड़ा इतिहास। जी हां दोस्तों, काफ़ी जल्द हमारी पठान फिल्म मुझको लगता है कि फिल्म बाहुबली 2 का भी रिकॉर्ड तोड़ने वाली है। अगर आपको याद नहीं तो आपको बता दें कि बाहुबली ने हम सभी के बीच में हिंदी वर्जन में 511 करोड़ रुपए कमाए थे। और दोस्तों मुझको लगता है कि कहीं ना कहीं अब पठान मूवी उस मूवी का रिकॉर्ड तोड़ने वाली है, क्योंकि दोस्तों फिल्म के जिस तरीके से कलेक्शन देखने के लिए मिल रहे हैं वो वाकई में काबिल तारीफ है। जबकि दोस्तों फिल्म ने अपने 4 दिनों में ही वो इतिहास रच दिया जो कि बॉलीवुड की अभी तक कोई भी बड़े एक्टर की फिल्म नहीं रच पाई है। जी हां दोस्तों, Shahrukh Khan is back और दोस्तों अपने साथ में वो बॉलीवुड को भी बैक लेके आ चुके हैं। जबकि दोस्तों बात करी जाए तो बॉलीवुड को हर कोई बाइकआउट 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 कर रहा था, पर दोस्तों वो कहते हैं ना कि जब ब्रह्मास्त्र हम सभी के बीच में रिलीज होती है तो उसके बाद में एक अस्त्र चलता है और दोस्तों वो है पठान। दोस्तों आपको बता दें कि पठान मूवी ने वो करके दिखा दिया है जो कि अभी तक हमारे बॉलीवुड के काफ़ी बड़े एक्टर सलमान खान भाई या फिर आमिर भाई भी नहीं कर पाए। चलिए दोस्तों नज़र डालते हैं फिल्म के।